जैहो किष्ण हुगान की सिरी किष्ण हुगान अर्जुन से कहते हैं उन उन भोगों की कामना दुवरा जिनका ज्यान हरा जा चुका है वे लोग अपने सभाव से प्रेज्ट होकर उस उस नियम को धर्ण करके अन्न देवताओं को भजते हैं थात पूजते हैं जो जो सकाम भगत जिस देवता के दुवारा सुरूप को शर्दा से पूजना चाहता है उस उस भगत की शर्दा को मैं उसी देवता के प्रती स्थिर करता हूँ वहपुरिश उस शर्दा से युक्त होकर उस देवता का पूजन करता है और उस देवता से मेरे द्वारा ही विधान किये हुए उन इचित भोगों को नीशन्दे प्राप्त करता है परन्तु उन अल्प बुद्धी वालों का वह फल नासवान है तथा वे देवताओं को पूजने वाली देवताओं को प्राप्त होती है और मेरे भगत चाहे जैसे ही भजे अन्त मेवे मुझको ही प्राप्त होते हैं जैहो किष्ण भगवान के शिरी किष्ण भगवान कहते हैं बुद्धी हिन पूरुष मेरे अनुत्यम अविनासी परमभाव को ना जानते हुए मन इंद्रियों से परे मुझ सतीदान अंदगन प्रमात्मा को मनुष्य की भवानती जनम कन व्यक्ति भव को प्राप्त हुआ मानते हैं अपनी योग माया से छीपा हुआ मैं सब के परतेक्ष नहीं होता इसलिए वह अज्यानी जन समुदाए मुझ जनम रहित अविनासी प्रमेश्वर को नहीं जानता अथात मुझ को जनम ने मरने वाला समझता है हे अर्जुन पूरे में व्यतीत हुए और वर्तमान में स्थित और आगे होने वाले सब भूत्यों को मैं जानता हूँ प्रंत मुझ को कोई भी शर्दा भक्ती रहित पूरुष नहीं जानता हे भर्तमान सी अर्जुन संसार में इच्छा और द्वेश से उत्पन सुख दुखादी द्वन्द रूप मुह से संपूर्ण प्राणी अर्ट्यद अग्यता को प्राप्त हो रहे हैं प्रंत निश्काम भाव से स्रिष्ट कर्मों का अचन करने वाले जिन पूर्षों का पाप निश्ट हो गया है वे रागद्वेश जनित ज्वन्द रूप मुह से मुक्त द्रिट निश्चे भक्त मुझ को सब परकार से भजते हैं जो मेरे शरन होकर जरा और मरन से छूटने के लिए यतन करते हैं वे पुर्ष उस ब्रह्म को संपून अध्यातम को संपून करम को जानते हैं जो पुर्ष अधिभूत और अधिदयव के सहित तथा अधियग के सहित सव का आत्म रूप मुझे अंतकाल में भी जानते हैं वे युक्त चीत वाले पुर्ष मुझे जानते हैं और तार्थ मुझे प्राप्त हो जाते हैं जै हो कृष्ण भुगवान हे कृष्ण गोविंदहरे मुरारे हे नात नारायन वासुदेवाई हे कृष्ण गोविंदहरे मुरारे हे नात नारायन वासुदेवाई हे कृष्ण गोविंदहरे मुरारे हे नात नारायन वासुदेवाई ए क्रिश्न गोविंद हरे मुरारे नात नाराय नवासु देवाए ए क्रिश्न गोविंद हरे मुरारे नात नाराय नवासु देवाए शीरी मत भोगत किचाजी क्या आते हैं? जय भगवत गीते माँ जय भगवन गीते हरे कमल विहारिन सुंदर सुपुनीते जय भगवत गीते करम सुगम प्रकाशिने कामा शक्ति हराव तातव ज्यावी कासिने विज्या ब्रह्म परा जय भगवत गीते निश्चल भक्ति विद्यायनी निर्मल मल हारी शर्ण रहस प्रदायनी सव विजी चुख कारी जय भगवत गीते राग गेश विदारिनी कारीनी मोद सदा भवय हारनी तारनी परमानंद प्रदा जय भगवत गीते आसुर भववी नाशिनी नाशिनी तमरजनी देवी सद गुण दायनी हरी रसका सजनी जय भगवत गीते समसा त्याग शिखाविनी हरी मुक्ती बानी सकल शास्त्र की स्वामिनी स्रुतियों की रानी जय भगवत गीते दया सुधाबर साविनी मा तू मा चुक्रिपा की जय हरी पद प्रेम दान कर अपना कर ली जय जय भगवत गीते जय भगवत गीते मा जय भगवत गीते हरी य कमल विहारीन सुधर सुपुनीते जय भगवत गीते जय हो किष्ण भगवान के आप सभी से प्रार्थना है कि आप सुन्दर ये भगवत गीता जी का पाठ अपने घर में जो बड़े बजुर्ग हों जो चल फिर ना सकते हों और बिमारी से प्रेशान हों जुरूर उनको गीता जी का पाठ सुनाएं ताकि वो अपनी प्रेशानियों से प्रभू की क्रिपा से बिमारीयों से और प्रेशानियों से मुक्त हों और उनको शानते मिलें मैं आप से हाद जोड़कर प्रार्टना करती हूँ कि आप अपने घर में आईर विदिक पोधी जरूर लगाएं जैसे तुलसी का है, मनी प्लांट का है, एलो वीरा का पोधा है वो आप जरूर लगाएं ताकि किसी को भी ओक्सिजन की कमी ना हो और सभी निरोग रहें विश्व के कल्यान के लिए, जगत के कल्यान के लिए मैंने ये रामायन और भगत गीता जी का पाठ शुरू किया हुआ है, मैं आशा करती हूँ कि आप सभी इसका लाब उठाएंगे और स्वस्थ रहेंगे, आप सभी के स्वस्थ की अच्छी स्वस्थ की कामना करते हुए मैं ये वीडियो संपन्न करती हूँ जय हो सिराम भगवान। जय हो सिरिकिष्ण भगवान।